नमस्कार, मैं हूं निशा और आप देख रहे हैं NJP haryana. विधानसभा चुनाव से पहले लोकसभा चुनाव होने हैं, लेकिन हरियाणा के नेता अपनी तैयारी इस तरह कर रहे हैं कि सात चुनाव होने की स्थिति में उन्हें झटका न लगे। राजनीतिक पार्टियां तो सक्रिय हैं ही, मंत्री और विधायक भी अपना घर मजबूत करने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ रहे। bawal विधानसभा क्षेत्र से विधायक Dr Banwari lal को ही लीजिए। इन दिनों डॉक्टर लाल का पूरा जोर जनसंपर्क, जन सुनवाई, अधूरे विकास कार्य को पूरा कराने, सामाजिक कार्यक्रमों में शिरकत करके लोगों में स्वीकार्यता बढ़ाने और जन सरोकार से जुड़ी घोषणाओं को पूरा करने की टाइमलाइन तय करने में लगा हुआ है। पिछले कुछ दिनों के कार्यक्रमों पर निगाह डालें तो Dr Banwari lal जनता से जुड़े मुद्दों पर बेहद गंभीरता दिखा रहे हैं। उन्हें पता है कि अपने विधानसभा क्षेत्र से गुजर रहे Delhi-Jaipur highway की Service lane पूरी तरह जर्जर हो चुकी है। इस कारण लोग परेशान हैं। इसे देखते ही उन्होंने कल कह दिया कि एक सप्ताह के अंदर अंदर highway की Service lane का दुरुस्त करवा दिया जाएगा। इसी तरह एम्स निर्माण में बेशक देरी हो रही हो, मगर इससे पहले डॉक्टर लाल ESI hospital का उद्घाटन होने के प्रति आशान्वित हैं। उन्होंने कल ही यह बात भी कही कि bawal में बन रहे ESI hospital का दिसंबर तक उद्घाटन करवाने का पूरा प्रयास रहेगा। उन्होंने bawal कृषि महाविद्यालय के सामने बन रहे चौक, Delhi-Jaipur highway पर बन रहे बनीपुर चौक के पुल व कर्मचारी राज्य बीमा निगम के तहत बन रहे 150 बेड के ESI hospital के निर्माण कार्यों का अवलोकन किया। उन्होंने कहा कि ESI hospital में ट्रामा सेंटर के अलावा 5 ऑपरेशन थिएटर भी होंगे। उन्होंने कहा कि ऐसा प्रावधान किया जाएगा कि ESI hospital में bawal के आम व्यक्ति भी अपना इलाज करा सकेंगे। इसके लिए मुख्यमंत्री से बात की जाएगी। बाढ़ जैसी प्राकृतिक आपदा पर Dr Banwari lal विपक्ष को सीधे निशाने पर लेते हुए यह नसीहत देना नहीं भूलते कि इस प्राकृतिक आपदा पर विपक्ष राजनीति न करे। कांग्रेस शासित राज्य हिमाचल प्रदेश व राजस्थान के हालात हरियाणा से भी अधिक खराब हैं। धन्यवाद।